नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Crazy Crypto MINTOO में। बीटीसी आज कुछ बुलिश हो गया शाम के टाइम में, बिल्कुल हो गया, उसकी वजह भी है क्योंकि आपकी जो न्यूज निकली बुलिश निकली, और ये बुलिश कहाँ से? अमेरिका से, और तो फिर बीटीसी को ऊपर जाना ही था। प्लस अब है आपके लिए एक थोड़ी सी टेंशन वाली बात, Bitbns जो लोग यूज करते हैं फंड उनका जीरो शो हो रहा होगा, और यही कमेंट ज़्यादातर मेरे पास भी थे कि सर Bitbns ने फंड जीरो कर दिया, ऐसा क्या हो गया, ये सब क्या चल रहा है, हमारा तो सारा फंड ही चला गया। तो देखिए Bitbns तो पहले से ही ऐसे काम कर रहा है, कोई नई बात तो है नहीं। बिट का जापान से binance और OKX आउट, यानी कि इनको बोरिया बिस्तर समेटने के लिए बोल दिया गया है। तो कुछ अच्छा भी है, कुछ खराब भी चल रहा है। बने रहिए वीडियो में लास्ट तक, अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए। करंट में आपको सारी चीजें यहीं मिलेंगी। पहले मैं बात करता हूं Bitbns की। भाई देखिए इंडियंस यूज करते हैं इसको, तो इसकी बात पहले कर लेते हैं। अब बेशक नेगेटिव है या पॉजिटिव है जो भी है, लेकिन आपको बताना बहुत जरूरी है। देखिए Bitbns का जो आज मसला चला वो था फंड जीरो का, कि सर हमारा जो वॉलेट है उसमें फंड जीरो आ रहा है, कोई सा भी कुछ भी शो नहीं हो रहा है जो भी हमारे पास है। ज्यादातर की यही कंप्लेंट थी कि सर ये सब क्या है, आखिर ऐसा क्यों हुआ। तो ये चीज देखिए, जब इनके पास कमेंट्स किए गए इन्होंने कोई रिप्लाई नहीं दिया कि आखिर क्या है। किसी किसी को दे दिया हो तो अलग बात है, बाकी देखिए मुझे तो कोई रिप्लाई नहीं मिला। वैसे मैं Bitbns को यूज नहीं करता हूं, मैं जो यूज करता हूं मैंने आपको अपने वीडियो में क्लियर कट बता दिया है। अर्न विद रोहिताश चैनल पर दो वीडियो पड़े हुए आप देख सकते हैं, आज का और कल का। बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो है, देखिएगा जरूर, आपको कहीं ना कहीं बहुत सी चीजें क्लियर कट समझ आएंगी। अर्न विद रोहिताश चैनल पर आज का वीडियो और कल का वीडियो। तो Bitbns ने देखिए फिर अपने Twitter हैंडल पर ही इस चीज को कंफर्म किया कि कुछ थोड़ा सा ग्लिच था, कुछ ही अपना जो डाटाबेस को अपग्रेड कर रहे थे, इस वजह से ये सारे इश्यूज आए, और फिर उसको एक तरह से फिक्स करने के लिए हमने सारी चीजें एक तरह से पॉज कर दी, यानी कि रोक दी। तो अब जाके वो कह रहे हैं कि हम साढ़े पांच छह बजे से इसको दोबारा से सारी चीजें स्टार्ट कर देंगे आज ही। तो भाई देखिए मैं यूज नहीं करता हूं, इसलिए मैंने इसके बारे में ज्यादा फिर जानकारी की भी नहीं, लेकिन जो लोग यूज करते हैं एक बार वो अपने कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, दूसरे लोगों को बताएं, क्योंकि मैं नहीं यूज करता, लेकिन दूसरे लोगों को ये चीज जरूर बताएं, क्या आपका फंड जितना है उतना शो हो रहा है या अभी भी जीरो शो हो रहा है। देखिए मैंने तो मेल डाला था लेकिन मेरे पास कोई रिप्लाई नहीं आया इसका कि आखिर क्या इशू है, एक्चुअल में क्या चीज है। अब जो इन्होंने बोला भाई अपने Twitter हैंडल पे आके, वो मैंने आपको बता दिया कि उन्होंने यही बोला कि भाई ये डाटाबेस को अपग्रेड कर रहे थे और कुछ इश्यू थे उसको फिक्स कर रहे हैं, और साढ़े पाँच छह बजे से हम सारी चीजें दोबारा से रीओपन कर देंगे, सारी एक तरह से चालू कर देंगे। तो भाई अब हुआ कि नहीं हुआ ये आप ही लोग कमेंट सेक्शन में बताएं जो लोग इसको एक्चुअल में यूज करते हैं, तो जिससे क्या है कि जो दूसरे लोग हैं उनकी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। लेते हैं हम थोड़ी सी पॉजिटिव न्यूज, जो कहीं ना कहीं आप बीटीसी में अभी थोड़ा सा, जब मैं वीडियो बना रहा हूं तो हल्की सी बुलिशनेस बीटीसी में दिखाई दे रही है, केवल बीटीसी में। और बीटीसी आपका 30,730 पर चल रहा है इस टाइम पे। वैसे तो आपका देखिए 30,300, 30,200, 30,100, 30,400 मैक्सिमम यही घूम रहा था आपका 48-72 घंटे से लगभग, ये मान लो यही सब आज का प्राइस चल रहा था। लेकिन अभी जो है ये थोड़ा सा बुलिश हुआ, लगभग 1 से 1.5% ऊपर हो गया, यानी ग्रीन में। बाकी और आपके अल्ट कॉइन अभी भी वैसे के वैसे ही, उनमें कोई ज्यादा फर्क नहीं है। अब बीटीसी में क्यों, क्योंकि दूसरा अप्रूवल मिल गया है ETF का फ्यूचर के लिए, तो वो किसको मिला है, बिट एक्स को। तो बिट एक्स को जो है, और वो आज ही अपनी ये ट्रेडिंग एक तरह से स्टार्ट कर देंगे, तो आज ही इनका ये सब लॉन्च हो जाएगा। तो दूसरी परमिशन एक तरह से एसईसी ने बिट एक्स को फ्यूचर ETF की दे दी है टू परसेंट, टू परसेंट लेवरेज के साथ। तो पहली किसको मिली, यानी कि वोलेटिलिटी को, और दूसरी बिट एक्स को मिल गई। तो दो कंपनियों की तरह से फ्यूचर में तो इनको अप्रूवल मिल चुका है। केवल जो इंतजार है वो है आपका ब्लैक रॉक का स्पॉट में। जिस दिन ब्लैक रॉक को ये परमिशन मिल जाएगी उस दिन बीटीसी का कमाल थोड़ा सा अलग ही टाइप का होगा, तो उसका इंतजार करना पड़ेगा भाई, देखते हैं क्या होता है। अभी तो ये फ्यूचर में जो है दे रहे हैं, और चलो ठीक है, हम कहते हैं परमिशन तो मिलनी शुरू हुई, कम से कम ये एक रास्ता तो खुल गया। ये कम से कम परमिशन अगर मिलनी शुरू हो गई तो इसे कंफर्म हो गया कि स्पॉट में भी मिल ही जाएगी, टाइम जो लग रहा है वो अलग बात है। तो आप यहां इंतजार केवल उस चीज का है, लेकिन यहां पर आप ये ध्यान रखें कि जो भी वॉल्यूम आएगा अभी वो केवल बीटीसी में ज्यादा आएगा, बाकी तो उसके सहारे से थोड़े से जो भी अल्ट कॉइन है वो थोड़ा बहुत बढ़ जाएंगे, लेकिन ये कहो कि जितना बीटीसी में बुलिशनेस आएगी उतनी और अल्ट कॉइन में आएगी, वो देखिए अभी नहीं आएगी। लेकिन अभी बीटीसी का देख लिए थोड़ा सा ही ऊपर गया, इसका मार्केट कैप पांच सौ सत्तानवे बिलियन डॉलर का हो चुका है, यानी अगर थोड़ा सा और ऊपर जाएगा 600 बिलियन डॉलर हो जाएगा मार्केट कैप अकेले बीटीसी का। तो यहां यही है कि भाई देखिए अभी जो भी नेगेटिव दो दिन या तीन दिन से आपके जो मार्केट देख रहे हैं उसकी वजह वही थी, मैंने मॉर्निंग में भी आपसे कहा, दोपहर के वीडियो में यही कहा कि बीटीसी क्या पूरा मार्केट कहीं ना कहीं कोई बुलिश न्यूज का इंतजार कर रही है, यानी जो बड़े लोग हैं उनके किसी स्टेप का इंतजार कर रहे हैं कि भाई वो बड़े लोग क्या स्टेप उठाते हैं, मार्केट किधर जाएगा, उसी चीज का वेट हो रहा है। तो वही चीज है, देखिए मार्केट में और कुछ भी नहीं था, दो दिन से बिल्कुल नीरस चल रहा है। अभी जैसे ही एक न्यूज निकली बीटीसी अपना थोड़ा सा हल्का सा बढ़ना शुरू हो गया। तो मे भी अगर पर डे इस तरह की कोई न्यूज आती रहे बीटीसी आपका धीरे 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 ऊपर को बढ़ता रहेगा। तो देखते हैं स्पॉट का, हमारा मेन चीज है स्पॉट का, कि स्पॉट में जो है इनको परमिशन जल्दी मिलनी चाहिए। जो थोड़ा सा एक और पैनिक करने वाली थोड़ा सा, लेकिन मेन चीज है कि वो अभी न्यूज दब गई, क्योंकि ETF की वजह से बहुत सी नेगेटिव न्यूजें दब जाती हैं। OKX और binance दोनों ही एक तरह से जापान को छोड़ रहे हैं। अब छोड़ इसलिए रहे हैं कि भाई उनका जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं उनके हिसाब से कहीं ना कहीं ये उन चीजों को फॉलो दोनों के दोनों एक्सचेंज नहीं कर पा रहे हैं। तो अब मेन चीजों पर जबकि जापान ने अभी देखिए बहुत सी चीजों को उन्होंने अपडेट भी किया है, उन्होंने जो टैक्स था उसको भी कम किया है, जो कंपनियां हैं उनके ऊपर जो टैक्स था उनको बाकायदा उसने अभी रिड्यूस किया है, कम किया है, लेकिन कहीं ना कहीं सख्ती भी की है। तो सख्ती की वजह से देखिए कुछ एक्सचेंजों को, अब उसमें मेन मेन आपके एक्सचेंज आ गए, देखिए दो, binance भी आ गया और OKX भी आ गया। अब ये क्या है कि भाई उनके रूल एंड रेगुलेशन को फॉलो नहीं कर पा रहे, तो एक तरह से जापान को छोड़ रहे हैं। तो ये देखिए ये थोड़ा सा गलत है।
भाई यहाँ से आप थोड़ा सा जो एडवांस देश हैं वहां से अगर इस तरीके से ये आप बोरिया बिस्तर समेटेंगे तो देखिए जो पिछड़े देश हैं उनका क्या होगा। भाई इंडिया में तो वैसे ही जो है ज़्यादा crypto के फेवर में नहीं है, और जब जापान जैसे लोगों के यहाँ से, देशों के यहाँ से जब ऐसे binance वगैरह वहाँ से अपना बोरिया बिस्तर समेट लेंगे तो फिर इंडिया में क्या। तो इसलिए थोड़ा सा देखिए भाई जो एडवांस जो देश हैं उनको थोड़ा सा आगे बढ़ के पॉजिटिवली आना चाहिए। तो जापान से भाई देखिए ये उम्मीद तो हम नहीं कर सकते कि भाई ऐसे रूल्स एंड रेगुलेशन बनाए कि भाई एक्सचेंज को यहाँ से जाना पड़ जाए, लेकिन ये है कि भाई कम से कम जो इन्वेस्टर का हित है उसको भी ध्यान में रखना पड़ेगा। वैसे तो एक्सचेंजों ने लूट खसोट मचाई रखी है, वो तो आपको पता है सारी। भाई फ्यूचर ट्रेड में क्या होता है, सारा एक्सचेंज और वेल्स ही कमाते हैं, उनको सब पता होता है। कई बार तो एक्सचेंज ही सारी के सारे प्राइस को सेट करते हैं, कम वही आपके खिलाफ बैटिंग करते हैं। तो ये सब ड्रामे हैं जो चलते रहते हैं। बाकी ये है कि यूएस से आपके लिए पॉजिटिव न्यूज अब निकलनी शुरू हो गई है और एक आज आ गई है, एक इससे पहले आ चुकी है, यानी कि दो ETF के अप्रूवल आ चुके हैं। इंतजार कीजिए आप स्पॉट का। और Bitbns का भाई जरूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि आखिर किस किस का जीरो सो हो रहा है या किस किस का सब कुछ नॉर्मल हो गया है, जिससे कि चीज और जो भाई हैं जो Bitbns को यूज करते हैं उनको थोड़ी तसल्ली हो जाएगी। और मेरे पास जैसे मेल का कोई अगर रिप्लाई आएगा तो मैं आपको जरूर इन्फॉर्म करूंगा। तो चलिए फिर मिलते हैं, नमस्कार।